हाय गाइस, सब बच्चों को प्यार भरा नमस्कार, कैसे हैं आप सब? तो फाइनली आ गया जी हमारा ग्रुप टू का पहला पेपर यानी कि cost का, जिसमें हमने गाड़ कर आने हैं झंडे, और आप लोग इस पेपर में अपना बेहतरीन प्रदर्शन कर सकें इसके लिए मैंने आपके लिए स्ट्रेटेजी बना दी है कि भैया ये जो हमारे पास डेढ़ दिन है इसमें किस तरह से हमने तैयारी करनी है कि हमारे बेस्ट से बेस्ट मार्क्स आ जाएं। यही बात करने के लिए इस वीडियो में आया हूं। सबसे पहले फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में भी लिख देना कि भाई कॉस्टिंग तो पास है, कॉस्टिंग तो पास है। ये लीजिए सितंबर 2024 में जो हमारा एग्जाम होने वाला है उसके लिए वन एंड हाफ डे की strategy for the subject cost accounting हम यहां पर डिस्कस कर रहे हैं। ये वाली फाइल देखते ही आप भी मत बचाना सर, नोट कर लें। ये वाली फाइल मैं Telegram चैनल पर शेयर अपने कर दूंगा, तो चिंता की बात नहीं है। सबसे पहले मैंने लिखा है जी A point analysis of hours. First of all we have to think कि भैया हमारे पास कितने आवर्स हैं जिसमें से हम एक्सपेक्टेड प्रोडक्टिव कितने घंटे पढ़ सकते हैं। अब कोई बच्चा देखकर ये मत कहना कि यार इतने घंटे कैसे पढ़ेंगे। भैया समझ लो कि अंतिम दाव है, अंतिम दाव है, आर या पार वाली बात है, और हमें आर की बात नहीं करनी, हमें पार की बात करनी है। सबसे पहले बात करें एनालिसिस ऑफ आवर्स की पुत्र। एनालिसिस ऑफ आवर्स कितने घंटे हमारे पास, तो आज है अपनी तारीख सेवनटीन्थ ऑफ सितंबर, फिर आएगी एटीन्थ जो फुल डे हमें मिलेगा, और 19 सितंबर को है हमारा पेपर। 17 सितंबर को आपका ग्रुप वन कंप्लीट हो गया है, शाम को 5 बजे पेपर खत्म है। और मैं मानता हूं कि अपने पास जो टोटल आवर्स हैं वो कितने हैं, फटाफट से यहां पर देखते हैं। अपने पास जो टोटल आवर्स हैं शाम के 6 बजे से रात के 12 बजे तक मुझे लगता है आज हम पढ़ पाएंगे। टोटल 6 घंटे हैं, लेकिन इसमें से मैं चाहता हूं कि मिनिमम 5 घंटे की आउटपुट हमें निकालनी होगी। उसके बाद 18 तारीख को मैं सुबह 4 या 5 बजे नहीं उठा रहा, सुबह 7 बजे से लेकर रात के 12 बजे तक अगर आवर्स काउंट करते हैं तो टोटल 17 आवर्स बनते हैं, जिसमें से मैं ये चाहूंगा मिनिमम 15 घंटे की आउटपुट हमें निकालनी है। जो बच्चे इससे ज्यादा निकाल पाए भाई बहुत बढ़िया। और अंत में आएगा जी 19 सितंबर, जहां पर फिर से सुबह 7 बजे से लेकर दोपहर के 1 बजे तक मैं मानता हूं हमारे पास टोटल 6 घंटे हैं, जिसमें से 5 घंटे हमें मिनिमम अपनी प्रोडक्टिविटी देनी ही देनी है। तो इतना मिनिमम रखना, कोई बच्चे ने कि आज तो एग्जाम हुआ है मेरा, 17 तारीख के लिए कह रहा हूं, आज तो मेरा एग्जाम हुआ है तो आज तो मैं बस 2-3 घंटे पढ़ लूंगा तो चल जाएगा, और 19 तारीख को तो पेपर ही है, उस दिन थोड़ी मेरे पास टाइम है। अरे भैया पेपर दोपहर को है, दोपहर तक क्या करेगा, झक मारेगा क्या? नहीं, पढ़ाई करनी है। अब बात आती है जी किस तरीके से हमें अपनी प्लानिंग करनी है, तो वो सारी प्लानिंग प्लॉटिंग मैंने आपके बिहाफ पर कर दी है और आंख बंद करके इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं। ये वही टेक्निक्स हैं जिनके थ्रू तुम्हारा भाई, तुम्हारा गुरु जो तुम्हारे सामने बैठा है 5 बार रैंक लेकर आया था। Content coverage on the basis of priority, तो प्रायोरिटी के बेस पर हमें अपनी पढ़ाई स्टार्ट करनी। कुछ बच्चों को कहेंगे भाई ऐसा करते हैं आज ना पहले 6 घंटे का टारगेट रखते हैं, थियोरी कर लेते हैं सारी। अच्छा कितने की आएगी थियोरी पेपर में, है कितने नंबर की थियोरी आ रही पेपर में भाई? स्ट्रेट अवे क्वेश्चन एक है, कम, एक आएगा मेन जो है 14 नंबर का, वो भी ऑप्शन में आएगा। मतलब हमें बिना सोचे समझे तैयारी नहीं करनी है, जो प्रायोरिटी वाली चीज है उसके हिसाब से तैयारी करनी है। आपको याद हो मैंने एबीसी एनालिसिस ऑलरेडी कर दिया था, जिसमें मैंने सभी चैप्टर्स को 3 कैटेगरी में बांट दिया था, कैटेगरी एबीसी में। तो आपको उसी कैटेगरी के थ्रू जो है पढ़ना है। मतलब जो पहले कैटेगरी ए के अंदर चैप्टर है, अब कह रहे हैं सर कौन से चैप्टर है सर हमें पता नहीं, भैया उसका वीडियो टेली, उसका वीडियो यूट्यूब पर ऑलरेडी मैंने डाला, वो वीडियो देख सकते हैं। और साथ ही एबीसी एनालिसिस का पीडीएफ आपको मिल जाएगा मेरे Telegram चैनल से, जिसमें बड़े ही क्लियरली बताया गया कि A category, B category, C category में कौन कौन से चैप्टर आ रहे हैं। तो पहले आपको वो वाले चैप्टर कर लेने चाहिए जो कि ए कैटेगरी में, उसके बाद बी वाले, उसके बाद सी वाले। अब बात आई किस तरह से सर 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 करें किस तरह से इन्हें, तो आपको क्या करना है, दो मेन चीजें हैं, एक है कॉन्सेप्ट्स और दूसरे हैं क्वेश्चन। हालाँकि मैं हमेशा कहता हूं कॉन्सेप्ट is the king, और जो बच्चे मुझसे पढ़ते हैं चाहे रेगुलर या फास्ट ट्रैक, या फिर आपने हमसे marathon भी देखा हो यूट्यूब पर या फिर फेस टू फेस जहां पर भी पूरे भारत भर में हमने लिया है, हम कहते हैं बच्चों को कि अगर आपकी कॉन्सेप्ट्स के ऊपर पकड़ मजबूत है भाई तो टीचर या कोई भी क्वेश्चन आपको हिला नहीं सकता। लेकिन फिर भी कॉन्सेप्ट के साथ साथ मैं चाहूंगा कुछ क्वेश्चन भी आप करें। तो कॉन्सेप्ट आपको कहां से करने हैं, जिन बच्चों ने मुझसे पढ़े भाई प्रॉपर मैंने रजिस्टर ताबड़तोड़ बनवाए हुए आपके सारे हैंड रिटन नोट्स आपके पास फास्ट ट्रैक रेगुलर बैच के, जिस बच्चे ने जो भी बैच लिया वहां पर कॉन्सेप्ट वन कॉन्सेप्ट टू से लेकर हमने जितने भी कॉन्सेप्ट पढ़े हैं आपको वो सारे कॉन्सेप्ट जो है स्टडी करने हैं, रीड करने हैं, याद रखना है क्या आपने पढ़ा, राइट। उसके अलावा अगर आप चाहें तो हमारा जो marathon 2.0 है वहां से भी पढ़ सकते हैं। marathon जो 2.0 है इसकी फाइल आपको मिल जाएगी पीडीएफ हमारे Telegram चैनल से, मतलब जो नोट्स हैं वो Telegram चैनल से मिल जाएंगे। और अगर आपको किसी भी कॉन्सेप्ट को समझना है तो वीडियो यूट्यूब से मिल जाएगी। मैं चाहूंगा मेगा रिवीजन के नाम से मैंने अपना वीडियो जो है डाले, वो वीडियो आप थोड़ा सा स्पीड में करके देखेंगे तो आपका पूरा सिलेबस मक्खन की तरह जो है उत्तर हो जाएगा। उसके बाद आती है सर सर कॉन्सेप्ट तो कर दिया, सर क्वेश्चन कहां से करें? तो भाई जिन बच्चों ने मेरा रेगुलर बैच लिया है या फिर मेरा लिया है फास्ट ट्रैक बैच, जिन बच्चों ने लिया है हमारा रेगुलर बैच या फिर फास्ट ट्रैक बैच, उन बच्चों के लिए हमने लिस्ट ऑलरेडी शेयर कर दिया कि कौन कौन से क्वेश्चन आपको देखकर जाने हैं। लेकिन उसके अलावा बच्चे कह रहे हैं सर सॉल्व करें या रीड करें, तो आपको कुछ क्वेश्चन डेफिनेटली सॉल्व करके देख लेने चाहिए। अगर आपको खुद पे कॉन्फिडेंस है कि नहीं आपने पहले कई बार लिखकर तैयारी की हुई है तो आप रीड करेंगे तो भी चल जाएगा। हालांकि मेरे वाले बच्चे रीडिंग से ही बड़े अच्छे नंबर ले आते हैं, क्योंकि हमारा जो होमवर्क का कॉन्सेप्ट है वो पूरे भारत भर में यूनिक है, जहां पर हम होमवर्क देते हैं जिसका कोई सोल्यूशन कहीं पर नहीं देते, बच्चे को करके आना पड़ता है और नेक्स्ट क्लास में मैं खुद ही उससे चेक करवाता हूं। उसके बाद बच्चे कह रहे हैं सर हमें ना भूलो, हम भी तो बच्चे हैं, माना आपके बच्चे नहीं है क्लास में लेकिन है तो आपके, कोई बात नहीं। नॉन RSA स्टूडेंट जो है उनकी बात कर रहा हूं, तो नॉन RSA स्टूडेंट्स कह रहे हैं सर हम क्वेश्चंस कहां से करें, तो आपको बता दूं मैंने एक मास्टर फाइल Telegram चैनल पर शेयर की है जिसके अंदर क्वेश्चंस हैं और साथ ही साथ सॉल्यूशन है उन क्वेश्चंस के, और सॉल्यूशन icai वाले नहीं है, मेरे हैंड रिटन सॉल्यूशन है, तो वो वाली फाइल आपको मिल जाएगी। उसमें टॉप के पचास के आसपास क्वेश्चंस होंगे, प्रैक्टिकल क्वेश्चन, जिनका सॉल्यूशन भी साथ साथ मैंने दिया along with all the working note with the best presentation जो कि आपको एग्जाम के अंदर करके आनी है। साथ ही बता दूं इसके साथ एक वीडियो हमने और जो इस बार डाला है 98 मार्क्स, जी हां 98 मार्क्स ऑल इंडिया रैंक 3 मई 2024 में हमारे स्टूडेंट हिरेश ने लिए थे, तो उस बच्चे की सर्टिफाइड कॉपी मंगवाकर हमने उसका भी एक सेशन बनाया बच्चों के लिए यूट्यूब पर, आप जरूर देखिएगा, आपको प्रेजेंटेशन और स्टेप वाइज मार्किंग के बारे में बहुत कुछ जो है पता चलने वाला है। ठीक है जी, तो ये वाली फाइल आपको मिल जाएगी हमारे Telegram चैनल से, और इसके अंदर जो क्वेश्चंस हैं उन सबकी वीडियोस भी यूट्यूब पर है, वो लिंक कैसे मिलेगा वो मेरे Telegram चैनल से मिल जाएगा आपको। अब आपको ये सारा काम कब तक करना है, सत्रह तारीख को जब आए तब आपने ये करना है, अठारह तारीख को भी ये करना है, लेकिन शाम पांच बजे से पहले पहले, शाम पांच बजे से पहले पहले आपने टारगेट रखना है कि भैया सारे चैप्टर मैंने अच्छी तरह से अपने कर लेने हैं। मैं मेनली अभी प्रैक्टिकल की बात कर रहा हूं, और ये जो फाइल है इसके सॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे, जो मैंने कहा हमारे यूट्यूब चैनल से इसके लिंक में डाल दूंगा, ट्वेंटी वन डेज रिवीजन वाले क्वेश्चंस है हमारे। उसके बाद बारी आई, हमने ये पढ़ लिया, अब पास्ट icai एग्जाम पेपर भी हमें कर लेना चाहिए।
इंस्टीट्यूट ने न्यू सिलेबस में अब तक सिर्फ एक ही पेपर लिया जो कि है मई 2024 का। और आप बच्चों को बता दूं कि मैंने मई 2024 का पेपर पूर्ण तरीके से डिस्कशन किया है डिटेल में यूट्यूब पर। हर किसी बच्चे को देखकर जाना है, कोई बच्चा ऐसा ना हो कि पेपर पैटर्न पता नहीं एग्जाम में घुस गया। भाई पहली बार वाले बच्चों के लिए तो ठीक था, लेकिन जब जब इंस्टीट्यूट एक पेपर ले चुका है तो आपको अनभिज्ञ होकर नहीं जाना, कहीं वहां जाकर आपको इंस्टीट्यूट ने तो धप्पा कर दिया मेरे को यार, मैंने तो सोचा ही नहीं था ऐसा क्वेश्चन आएगा। तो पेपर पैटर्न की नॉलेज होना जरूरी है, कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, कितने सब पार्ट हैं, किस किस तरह के इंस्टीट्यूट क्वेश्चन पूछ रहे हैं, एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का बना रहे हैं, वो सब चीजें और किस तरह से सोल्यूशन जो है उसके। तो मई 2024 का पेपर सोल्यूशन आपको मेरे यूट्यूब से देखना ही देखना है। इसमें कोई भी ये नहीं है मे नहीं है, शैल है। लो के बच्चों, मे और शैल का मतलब समझते हो, you shall see, ऐसा नहीं है यू मे सी ना, देखना ही देखना है। इसका टाइम मैंने मार्क कर दिया आपके लिए ऑलरेडी, शाम को 5 से 7 बजे का टाइम आपने इसके लिए रखना है। आप कुछ बच्चे पूछेंगे सर नहाने का टाइम, खाने का टाइम, अरे भाई इतनी माइन्यूट प्लानिंग करवाना चाहते हो कि स्पून फीडिंग नहीं करनी है। अब मैंने लिखा अगर शाम 5 बजे से पहले पहले आपको ये वाले सारे चैप्टर कर लेने practical along with the concept in the question, तो उसके अंदर आपने खुद से बीच में 15-20 मिनट खाने के निकाल लेने, 10 एक मिनट नहाने के निकाल लेने, उसके लिए अलग से टाइम नहीं बता रहे हैं। अब शाम को 5 से 7, तो 7 बजे से पहले पहले मतलब लास्ट 7 हो गया, आपको ये मिला पेपर मई 2024 का। और उसके अलावा जो मैंने कहा, मैंने मई 2024 में जिस बच्चे के हमारे 98 मार्क्स आए थे जी, उसकी सर्टिफाइड कॉपी हमने यूट्यूब जो है उस पर शेयर करी है, मतलब मैंने पूरा डिटेल में उसका एनालिसिस किया है। अगर कोई बच्चा कहेगा सर काश वो हमें कॉपी मिल जाती देखने के लिए, तो वो भी Telegram चैनल पर डाल दूंगा। दिक्कत क्या है मित्रों, दिक्कत क्या है मित्रों, हम थोड़ा सा आपसे दूर क्या हुए, आपने समझ डाला कि rahul garg यूं ही छोड़ देगा आपको। भाई कभी छोड़ा है आज तक? नहीं छोड़ा है। साथ रहता हूं, साथ रहूंगा, ये वादा है, ठीक है जी। और ये वाला पेपर जरूर देख लेंगे, प्रेजेंटेशन टिप्स वगैरह काफी मिलेंगे। उसके बाद आते हैं जी आरटीपीज। इंस्टीट्यूट के आरटीपी भी बड़े इंपॉर्टेंट है। तो एक तो हो गया आपका लेटेस्ट वाला आरटीपी जो कि इंस्टीट्यूट का सितंबर 2024 का है, तो इसका भी यूट्यूब पर डिटेल्ड एनालिसिस करके मैंने पूरा डाला है, सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व किए। तो ये वाला सितंबर 2024 का आरटीपी भी सब बच्चों ने देखना ही देखना है। उसके अलावा अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा और बेहतर हो जाए तो मई 2024 का आरटीपी भी देख लेना। जिन बच्चों ने मुझसे क्लास ली उनको बता दूं, आपको जो गूगल ड्राइव का लिंक परचेज करने के बाद आता है उसमें एक फोल्डर बना हुआ है latest RTP and question paper, उसके अंदर जाओगे तो आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। मई 2024 वाला वीडियो भी आप जो है बच्चे देख सकते हैं। ये वाला काम करना है आपको शाम 9 बजे से पहले पहले ही। अभी 18 सितंबर पर है, हमें 18 सितंबर को जब सोना है रात को अपनी सारी तैयारी करके सोना है, चैन की नींद। कोई बच्चा ये ना सोचे 19 तारीख को भी तो 2 बजे तक का टाइम है तब कर लूंगा। अरे भाई उस दिन उस दिन तैयारी नहीं करनी, उस दिन तो धड़ाधड़ रिवीजन करनी है, मल्टीपल रिवीजन, एक रिवीजन, दो रिवीजन, तीन रिवीजन, इस प्रकार से। उसके बाद लास्ट में आ जाते थी थ्योरी, थ्योरी। अब थ्योरी जो है वैसे तो लास्ट में एक ऑप्शनल क्वेश्चन आता है, लेकिन कई बार हो सकता है एग्जाम में कि कोई प्रैक्टिकल इतना तगड़ा आ गया कि आपकी हिम्मत नहीं और उस प्रैक्टिकल क्वेश्चन को करने की। In that case you will have to look at the theory. तो थ्योरी भी हमें करके जानी है, पक्की पक्की बात है। और साथ ही साथ जब से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने पूछने स्टार्ट किए हैं तो थ्योरी के बेस पे भी कुछ क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ऑब्वियसली पूछ सकता है। अब मेनली तो हम कहते हैं भैया पास्ट एग्जाम की थ्योरी करो, लेकिन क्योंकि पास्ट एग्जाम तो अभी तक एक ही हुआ है तो उसकी कहां से थ्योरी करें। लेकिन हाँ, ऐसा तो नहीं है कि इंस्टीट्यूट पुराने सिलेबस में जो थ्योरी पूछता था वो इंपॉर्टेंट नहीं रही, अब कुछ और ही पूछेगा, नहीं। तो पुराने एग्जाम्स में चाहे ओल्ड सिलेबस ही था, उसमें जो थ्योरी इंस्टीट्यूट ने पूछी थी वो वाली थ्योरी भी आप कर सकते हो। अदरवाइज, अदरवाइज जो मेरे बच्चे हैं, मैंने क्लास में आपको सारी रेलिवेंट थ्योरी कराई हुई है, रेगुलर वाले बच्चों को भी गाथा किताब से, कॉस्टिंग गाथा से, और जो हमारे बच्चे हैं फास्टेक वाले उनको रागा वाली किताब से आपको किताब मिलती है cost फास्टेक में cost रागा, उसमें से सारी थ्योरी जो कराई है वो आपने कर लेनी है। रात 12 बजे तक का हमारे टारगेट है। 18 सितंबर को जब रात को हम सोने लगे हैं तो बस हमारी सारी तैयारी हो जानी चाहिए। और फाइनली जब 19 सितंबर को उठेंगे तो उस दिन हमारा मेन प्लान क्या है जी, हमें करना है धड़ाधड़ रिवीजन। सर रिवीजन कैसे करनी है, रिवीजन कहां से करनी है, जो मैंने आपको बताया, जो कॉन्सेप्ट नोट्स होंगे, जो मेरे marathon के नोट्स हैं जो आपको Telegram चैनल से मिल जाएंगे, और जो मेरे वाले बच्चे हैं वो चाहे इन नोट्स को देख लें या फिर जो मैंने आपको क्लास में कराया वो वाले देख लेंगे, ठीक है ना। डिपेंड करता है आप कितनी डिटेल्ड रिवीजन चाहते हैं उसके हिसाब से। तो आपने रिवीजन करते रहनी है। मान लो आपने सुबह सात बजे स्टार्ट किया, दस बजे तक एक रिवीजन फटाफट हो गई, उसके बाद वापस से आपने उसको रिवाइज करना है। उस दिन कोई वीडियो नहीं देखना है, सिर्फ इन कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करते जाना है। जितनी बार कर सकोगे एग्जाम से पहले उतना ही बढ़िया हो जाएगा। बाकी भाई हमारी बेस्ट विशेस आपके साथ है, तैयारी आपकी पूरी है। You have to believe in yourself and you have to clear the examination. Video को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, बस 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 याद रखना और कमेंट विच लिखते जाना, cost करेंगे इस बार पार, cost करेंगे इस बार पार। मित्रों इसी के साथ मैं लेता हूं अलविदा जी, all the very best to you. सारे रिसोर्सेज आपको मेरे Telegram और यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे, भरपूर फायदा उठाइए उनका और एग्जाम में बढ़िया नंबर लाकर अपना और मेरा सीना चौड़ा कर दीजिए। Bye bye.